किसान भायों नमस्कार एक वाफिर से आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर आज किस वीडियो में जानकारी देंगे टेंगरा मचली पालन के बाड़े में पिछले कुछ दिनों से हम आपको जानकारी दिये हैं सिंगी देशी मांगुर पटिया और गैची के बाड़े में कि इनका फार्मिंग आप और रोहुकतला के साथ अगर करते हैं बच्चा डाल देते हैं रोहुकतला के साथ तो बहुत ही अच्छा आपको बेनिफिट देखने को मिलता है जब अब फार्मिंग करते हैं रोहुकतला का और जब तालाप का पानी सुखाते हैं तो बहुत ही अच्छा फार्मिंग होता है ऐसे में अगर अब तेंग्रा मचली को डाल देते हैं रोहुकतला के साथ-साथ तो उसके द्वारा की गई गंदगी और जो भोजन उसको देंगे उसी के भोजन पर टेंग्रा मचली भी पलेगे आज का जो पूरा वीडियो है टेंग्रा के बाड़े में दोस्तों ये सब जो है टेंग्रा हो गया सिंगी हो गया देसी मांगुर हो गया चाहे आपका पटिया गईची हो गया ये चार मचलिया आज मचलिया ऐ इसी है जो रोहू कतला के साथ बड़े आसानी से रह सकती है बिना उनसे भोजन में कोई भी प्रतिसपरधा करके कमप्टिशन करके और भोजन करने में उन्हें कोई डिस्टर्बेंस नहीं करती है ना उनके सरीर पर कोई अटैक करती है ना कोई नुकसान पहुंचाती है और य बहुत ही सांदार फाइदा होता है हम जीस प्रकार से आपको बताते हैं अगर आप एक एकर के तलाब में मचली पालन कर रहे हैं तो उसमें आप चार से पांच हजार रोहु कतला डालना है उसके साथ साथ एक एकर में दस हजार सिंगी आप छोड़ दीजिए देर साल और दो साल के लिए देर साल या दो साल के लिए आप सिंगी छोड़ दीजिए जब अप तलाब सुखाईएगा उस समय आपको बहुत ही ज़्यादा उत्पादन सिंगी का मिलेगा क्योंकि सिंगी ऐसे जाल में पूरा नहीं आता है कुछ आता है देशी मांगुर का भी यही हाल है और गईची एकदम जाल में नहीं आता है उसके लिए तलाब पूरा सुखाना पड़ता है और जब टेंगरा की हम बात करें तो टेंगरा जाल में आता है लेकिन जब आप पान निकाली तो पुरी तरीके से एक तो फैंगरा मजली का हाड वेस्टिंग होता स Our Kid बार में बात करें तो तो फैंगरा दो प्रकार की होती है बहुत बहुत बढ़ा होगा तो 60-70 ग्राम तक टिंग्रा जाता है, इसी में मार्केट में ये सेल होने लगता है और मार्केट रेट की हम बात करें, हम अपने बिहार की बात करें तो यहां 800 रूपए, 700 रूपए, 600 रूपए, सीजन के अनुसार और बिहार में कई जगा वाड जैसे नेपाल साइड में रक्सॉल साइड में ये 1200 रुपे किलो, 1000 रुपे किलो सेल होती है तो आप अपने पहले मार्केट को पता कीजिए और फिर टेंगरा मचली का फार्मिंग कीजिए टेंगरा फार्मिंग बहुत ही प्रोफिटेवल बिजनेस है टेंगरा बर्फ वाला टेंगरा 500 रुपे किलो बिखता है अगर आप जिंदा टेंगरा मंडी में पहुचा देते हैं तो वहाँ समझिए लूट मच जाएगा इस परकार की ये मचलिया है टेंगरा हो गया, कवई हो गया, देसी मांगूर हो गया, सिंगी हो गया ये सब कुछ मचलिया है जो हाई भैलू फीस है अब टेंगरा के बारे में बहुत सारे लोगों को लगता है कि कितने दिनों में एक किलो हो जाएगी तो एक किलो नहीं होगी टेंगरा 50 ग्राम 60 ग्राम तक जाता है उससे बड़ा नहीं होगा और गुलसा हो या नोना टेंगरा हो आप दोनों का फार्मिंग कर सकते हो बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये सवाल आता होगा कि ठंडी के दिनों में इन मचलियों को डाल सकते हैं ठंडी में नहीं डालना है लेकिन अभी आप डालिए ठंडी आने से दो महीने पहले अगर आप इन मचलियों का स्टॉकिंग तला में कर देते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा अगले साल गड़मी में ये मचलिया बहुत बढ़ेगी दोस्तों तेंगरा मचली का बच्चा दिये हुए नमबर पर कॉल करके आप मंगवा सकते हैं तेंगरा मचली पालिए फिक्स डिपोजिट के तरह ये काम करता है जब रोहु कतला का या पंगास पालते है तो पंगास का हर्वेस्टिंग हो जाएगा या कोई भी मचली तला म मेपाली साथ में आप टेंगरा देसी मांगोर सिंगी कवाई ये सब हाई वैल्यू फीस है जो 500 रुपे 400 रुपे उपर में सेल होती है उन्हें डाल दीजिए तो एक एकर में कितना टेंगरा डालना है रोहु कतला के साथ साथ एक एकर के तलाब में आप 20,000 पीस टेंगरा क साथ करते रहेगी और एक बार आप हार्वेस्टिंग ले लिजे टेंगरा का उसके बाद भी कुछ टेंगरा अगर बच गया तलाब में तो बच्चे कर देगी फिर वह बढ़ेगी तो ये प्रोसेस जारी रहेगा एक बार बीज डालने के बाद आपको बार बीज खरीदने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी टेंगरा तलाब में ब्रीडिंग भी कर देती है खासकर अभी के समय में तो जिन किसान भायों को टेंगरा का बच्चा चाहिए दिये वे नंबर पर कॉल करके आप मंगवा सकते हैं रोहु कतला के हार्वेस्टिंग के बाद दो से तीन कॉल करके टेंगरा का बच्चा मंगवाईए नौना टेंगरा गुलसा टेंगरा देशी मांगूर सिंगी कवाई सबी के बच्चे उपल अबद हैं